हलो दोसतों काफी दिनों बाध मैं एक वीइडियो बना रहा हूँ तो मेरा यह जो वीडियो है वो सिर्फ आ हाईरे वालों के नहीं है कि कि इसको करने केलिए चाहे आप पूरी टीम ही क्यों न लगा दें चाहे उसमें इंजिनियर्स आते हैं चाहे जुनियर इंजिनियर्स आएंगे चाहे एड़ प्लांट ऑपरेशन तक आने पड़ते हैं ठीक है लेकिन इलेक्टिकल डिपार्टमेंट के जितने भी लोग है सबकी जिम्यवारी बनती इसे आप लोग इस पे ध्यान से इस वीडियो को देखेएगा ठीक है तो यह एक मॉड्यूल है मॉड्यूल मतलब फीडर इस फीडर में यह पैनल जो मैंने खोल के रखा है इस पैनल को वहां पर फिट होना पड़ता है यही से निकाला हुआ पैनल है मैंने सिर्फ आपको ए इसके अंदर क्या-क्या होता है वह मैं आपको बताता हूं जैसे यह जो है इसके अंदर लाइब बस होते हैं तो यह लाइब बस मतलब वहां पर आपको 440 वोल्ट आपको यहां पर मिलेगा इस जगह पर हम इसको देखते हैं यह है इसके अंदर आप देख सकते हो अंदर टिंगे ना यह 440 वोल्ट इस पर अंदर बस बार में है यह पूरा पॉर्सन जो है 440 वोल्ट इसके अंदर आर वाई बी टीनों बस लगे हुए फिर से मैं दिखाता हूँ अगर जिनोंने अच्छे से नहीं देख पाया हो यह रिस्की होता है कही पर भी आप काम करोगे तो बहुत ध्यान थे यह है तीक है अब यहाँ पर जो फीडर है यह अपना फीडर यह वाला हिस्सा अंदर चला जाता है यह वाला हिस्सा जो है वो यहाँ पर फीक्स हो जाता है बाद यह अपने अभी तक जो भी पढ़ा है यह वह द्रोइग पढ़ी है बिल्कुल सही पढ़ा है लेकिन जो इसकी सर्किट है जब आप फिल्ड में जाओगे मतलब आप अपने फिल्ड में जाओगे मतलब जब आप रियल प्रॉब्लम सेज करोगे उस वक्त जो ड्रॉइंग होती है वह आपको पढ़ने आना चाहिए तिया है क्योंकि इस पैनल में देखी डियूल स्टार्टर आपने जो भी पढ़ा है उसमें एक कॉंटक्टर होता है यहां पी एक कॉंटक्टर है बगल में अवरलोड रिले है उसके साथ य साथ और भी कॉंटक्टर दो कॉंटक्टर और है दो नहीं एक कॉंटक्टर रॉल है नीचे एक सीटी भी है साहिन में कुछ और भी वाइरिंग हुई है और यह देखिए अब इतनी तारी वाइरिंग हुई है न अब जब किसी वज़ा से यह फीडर पावर नहीं दे पा रहा है उस वक्त चाहे टेकनिसियन चाहे जूरियर इंजिनियर चाहे सिनियर इंजिनियर सब को आकर उस प्रॉब्लम को सौट आउट करना है आप जितनी भी बड़ी पोस्ट में होंगे तब आपकी रिस्पॉंसिल्यूटी उतनी ही बढ़ जाती है ठीक ह क्योंकि जो भी नीचे रेवल पे हैं वो तो कह सकते हैं कि फ़र मुझसे नहीं हो रहा है अब आपको करना है उस वक्त आपको आकर इसे देखना ही पड़ेगा और आपके उपर सबसे बड़ी रिस्पॉंसिल्टी आपके पोस्ट के साब से बढ़ जाती है तो इसलिए मैं क को जोइन कर सकते हैं इसमें हम आपको जीजह बताते हैं कभी-कभी आपको रियर प्रअब्लेम्स भी आपको लएव दिखाया जाता है तो इससे होगा किया कि आपको एक एक स्पीरिएंस मिलेगा जिसकिसी क्या आप लाइव्ड काम कर तो उस वक्त माहूल के सा होता है जो काम कर रहे होते लेक्टिकल वाले उन पर कितना प्रेसर होता है काम करने का ठीक है यह तो भी डेमो है अभी कोई प्रॉब्लम नहीं आई है मैं सिर्फ आपको बता रहा हूं कि मैंने एक मोडिल निकल वाया है वहाँ पे और सिर्फ यह बताने के लिए कि बहुत से लोगों को बता भी होगा अल्रेटी लेकिन काफी लोगों को नहीं पता है तो यह एक मॉडूल कैसे वहां फीट होता है उसके अंदर क्या क्या प्रेटर्स यूज होते हैं उसका सिंपल मैंने च्छोटा तर्डेमो देने की कोशिस किया यह देखिए यह जो है साइड से यह कॉंटक्ट स्लाइडिंग कॉंटक्ट करते हैं जो कि यहां पर फीट हो जाता है पैनल के अंदर जो मैंने खोला है वहां पर इस साइड में यह फिक्स हो जाते है इसी में control voltage आता है आपको तो याद होगा पहले भी बता है तर काफी लोगों को पता है कि इसमें control and power दोनों ही voltage है control जो है इसको circuit से control करने के लिए यूज होता है power circuit जो यहां बस बार से निकल के इस module में पहुंचता है आइसलेटर से होते हुए ओवरलोड होते हुए contactor से निकलता है वो तीनो फेज आरवाई भी जो है इस end में आते है इस end में आते है इस end में यह है यह है output और यह output आपके लग जाता है यहां पर और उसके side में cable जोड़े हुए है वो खोलने के लिए हमें देखने के लिए से खोलना पड़ेगा सायद कुछ खूला हो तो मैं आपको दिखाऊ हूँ जैसे यहां पर भी आपको मिलेगा नहीं ठीक है कोई बात नहीं तो मुझे लगता है कितना काफी है आपको समझाने के लिए कि एक डियोले स्टाटर जितना इजी कॉपी में दिखता है उतना कॉपी में कि दिखता इजी है मगर जब फिल्ड में आप उसको रियल फेस करते हूं उस वक्त थोड़ा सा कॉंप्रिकेट लगता है कि इस साइड में इसके जो रोलर्स लगे हुए यह जो रोलर्स है यह रोलर्स यहां पर फीडर के अंदर उसको ढखेलने में मदद देते हैं अरामती गाइड रेल है वो अंदर चला जाता है तो दोस्तो आज के लिए इतना काफी है मैंने आपको इसे खोल कर दिखाया नेक्स्ट वीडियो में हम यह जानने की कोशिस करेंगे कि यह काम कैसे करता है इसके ड्रॉइंग को कहते हम रीड करते हैं और कैसे जितनी जल्दी हो तके उतना हम किसी भी प्रॉब्लम को सॉट आउट कर सके ठीक है कि इसी के साथ मैं आप से विज़ा लेता हूं नेक्स्ट वीडियो में फिर हम मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ बहुत इंट्रेस्टिंग टॉपिक के साथ सीखते रहें दिखाते रहें थैंक्यू